BPSC Maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में 27 से 28 नवंबर 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे, संबंधित सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। जितने भी छात्र इस श्रृंखला के साथ पहली बार जुड़े हैं, आप सभी छात्रों को बता दूं, इस श्रृंखला के सारे वीडियो, पीडीएफ, नोट्स वगैरह सभी आपके बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है, तो रेगुलर बेसिस पर इस श्रृंखला को जरूर फॉलो कीजिएगा। अब यहाँ पर हम चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न आपसे पिछले वीडियो में पूछा गया था। ये प्रश्न था कि हाल ही में असम में आयोजित सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार ने कितने पदक अपने नाम किया है। विस्तार पूर्वक जानकारी यहाँ से हमने आपको दिया था। इसमें बिहार ने कुल मिलाकर नौ पदक अपने नाम किया है। इन नौ पदकों में से गोल्ड की बात करें तो एक भी गोल्ड नहीं है, जबकि सिल्वर की बात करें तो सिल्वर छः और ब्रॉन्ज की बात करें तो ब्रॉन्ज तीन, यानी कि कुल मिलाकर नौ पदक बिहार ने अपने नाम किया। ऐसे में इस प्रश्न का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी। कोशिश कीजिए कि जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोग से कमेंट बॉक्स में लिखें और सारी जानकारी विस्तार पूर्वक लिखें। अब यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं। यहाँ पर जो आप ये सारे नोट्स देख रहे हैं ये सभी पीडीएफ फॉर्मेट में है। ये BPSC Maker ऐप पर अड़सठवीं बीपीएससी वाले कोर्स में अपलोड है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जितने भी छात्र मेंबरशिप लिए हुए हैं वो सभी वहां से निःशुल्क डाउनलोड कर पाएंगे। जो नए छात्र इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। डिटेल जानकारी यहाँ पर आपकी स्क्रीन के सामने है। ये pre special course है जिसमें सिलेबस आधारित नोट्स भी शामिल है, टेस्ट सीरीज शामिल है। टेस्ट सीरीज की बात करें तो ये एक दिसंबर से इसकी शुरुआत हो रही है, ये आप ध्यान रखना। आपको बासठ दिनों का ये टेस्ट सीरीज प्लान है और इसमें आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें कुल मिलाकर अगर हम टेस्ट की बात करें तो बासठ दिनों में आपका बासठ टेस्ट होगा, पचास इसमें फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट है और बारह इसमें सेक्शनल टेस्ट है। तो जितने भी छात्र इसे ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। इसी कोर्स के अंतर्गत आपको बीपीएससी का Previous year paper मिलेगा प्रारंभिक परीक्षा का, और इस साथ साथ करंट अफेयर्स की जो श्रृंखला चलती है वो सारा का सारा नोट्स 2021 से अब तक का इसमें आपको उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए दो पैकेज ऑप्शन है आपके समक्ष, आप दोनों में किसी भी ज्वाइन कर सकते हैं। और रही यहाँ पर टेस्ट सीरीज की बात, तो टेस्ट सीरीज आपकी तैयारी का आकलन करता है। इसका विस्तार पूर्वक जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। फिलहाल हम यहाँ पर चलते हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। ध्यान रखिएगा सभी प्रश्न अति महत्वपूर्ण है। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नलिखित में से नवंबर की किस तिथि को बिहार में नशा मुक्ति दिवस मनाया गया है। अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 26 नवंबर को प्रत्येक वर्ष बिहार में नशा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। तो ऐसे में इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 26 नवंबर। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं, हमारा पहला पॉइंट है, हाल ही में 26 नवंबर 2022 को बिहार में नशा मुक्ति दिवस मनाया गया। हालांकि यहाँ पर कुछ चीजों की और बात करें तो इस अवसर पर राज्य सरकार द्वारा नशा मुक्ति अभियान के तहत अहम भूमिका निभाने वाले ग्यारह अधिकारियों को सम्मानित किया गया है। ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि नशा मुक्ति दिवस जो कि 26 नवंबर 2022 को मनाया गया, इस अवसर पर कितने अधिकारियों को सम्मानित किया गया बिहार में? तो आपको ध्यान रखना है कुल मिलाकर ग्यारह अधिकारियों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा सम्मानित किया गया। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है कि बिहार में 26 नवंबर 2011 से मद्य निषेध दिवस मनाना शुरू कर दिया गया था। हालांकि उस समय शराबबंदी नहीं लागू थी, ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बिहार में शराबबंदी जो लागू हुई थी ये कब लागू हुई थी, ये भी एग्जाम पर्पज से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी जानकारी यहाँ पर आगे मैं देने वाला हूँ। हमारा अगला पॉइंट है कि बिहार में एक अप्रैल 2016 को शराबबंदी लागू किया गया था। हालांकि ये पूर्ण रूप से लागू नहीं हुआ था, यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो सकता है, इसके बारे में यहाँ पर डिटेल जानकारी हमने लिखा है। तो इसमें अगला पॉइंट ध्यान रखेंगे। हालांकि इससे पहले 1977 में मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर ने शराबबंदी कानून लागू किया था, लेकिन दो साल बाद ही उस कानून को भंग कर दिया गया। ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है कि बिहार के इतिहास में वैसे कौन से मुख्यमंत्री हुए जिन्होंने पहली बार बिहार में शराबबंदी कानून लागू किया, कब लागू किया, ये सारी बातें आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और कितने वर्षों के लिए लागू हुआ था, ये सारी चीजों को आपको यहाँ से ध्यान रखना है। हमारा अगला पॉइंट है, हालांकि बिहार में पूर्ण शराबबंदी 5 अप्रैल 2016 से लागू है, ये यहाँ से नोट करेंगे। यहाँ पर देखिए कंफ्यूजन आपको होगा, बिहार में शराबबंदी जो लागू हुआ एक अप्रैल 2016 को हुआ, लेकिन पूर्ण शराबबंदी की बात करें तो ये 5 अप्रैल 2016 को लागू हुआ। इसके पीछे रीजन यह है कि जो शहरों में जो विदेशी शराब की दुकान है इस पे जो पाबंदी लगाई गई थी ये 5 अप्रैल 2016 से लगाई गई थी और विदेशी शराबों की पाबंदी लगाने के बाद ही बिहार में पूर्ण शराबबंदी लागू हो गया और ये डेट था 5 अप्रैल 2016। तो इस आधार पर दोनों पॉइंट को यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। अगर प्रश्न में आपको पूछा जाए पूर्ण शराबबंदी तो निश्चित तौर पर यह 5 अप्रैल 2016 होगा। अगर ये प्रश्न आपके बीपीएससी एग्जाम में पूछा जाए और वहां पे पूछा जाए कि बिहार में शराबबंदी कानून कब से लागू है, तो विकल्पों के आधार पर आपको प्रश्न का राइट आंसर का चयन करना है। अगर विकल्प में आपका दोनों मतलब कह सकते हैं विकल्प हो, जैसे कि 1 अप्रैल 2016 भी हो और 5 अप्रैल 2016 भी हो, तो ये निर्धारण होगा कि प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न के आधार पर ही उसका आप आकलन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ई है, ऑप्शन नंबर ई आपको कंफ्यूजन में डाल सकता है। ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है और इसके लिए आपको हमेशा तत्पर रहना पड़ेगा। चलिए अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा अगला होगा दूसरा प्रश्न। ये प्रश्न बिहार करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसे मैं 5 स्टार दे रहा हूं। आपको याद होगा 67 BPSC Prelims एग्जाम आपने जो दिया है और जितने भी प्रश्न में मैंने स्टार मार्क किया था वो सारे प्रश्न लगभग आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जो भी प्रश्न को मैं यहाँ पर स्टार मार्क से अंकित करता हूँ, आप सभी उसके साथ स्पेशल ट्रीट करेंगे और अपनी कॉपी में अच्छी तरह से नोट करेंगे। अब यहाँ पर इस प्रश्न की बात करें तो ये प्रश्न है कि संगीत नाटक अकादमी अवार्ड के लिए हाल ही में बिहार के कितने कलाकारों का चयन किया गया है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बिहार से 13 कलाकारों का चयन किया गया, तो ऐसे में ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
अब यहाँ पर हम इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि संगीत नाटक अकादमी ने 128 कलाकारों को भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार देने की घोषणा की है। पूरे भारत से बात करें तो 128 कलाकारों को चुना गया है। यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है और बहुत सारी बातें और भी है जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसमें आपको ध्यान रखना है, इसमें बिहार के तेरह कलाकार शामिल हैं, जिनमें आठ पुरुष और पांच महिलाएं हैं। ये नोट कर लीजिएगा, अति महत्वपूर्ण है। हमारा अगला पॉइंट है कि बिहार को मिले इन तेरह पुरस्कारों में चार अमृत अवार्ड, पांच संगीत नाटक अकादमी अवार्ड और चार बिस्मिल्लाह युवा अवार्ड शामिल है। ये यहाँ से नोट कीजिएगा। तीन कैटेगरी में बिहार को कुल मिला के तेरह अवार्ड मिले हैं और इन अवार्ड की बात करें तो यह अकादमी पुरस्कार प्रदर्शन कला में समग्र योगदान के लिए वर्ष 2019, 20 और 2021 के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रदान किए जाएंगे। यानी कि पिछले तीन वर्षों का, कोरोना महामारी की वजह से ये पिछले तीन वर्षों से नहीं दिया जा रहा था, तो एक साथ अभी हाल ही में इसकी घोषणा हुई है। कुल मिला के एक सौ अट्ठाईस कलाकारों को ये दिया जाएगा और इनमें बिहार के तेरह कलाकार शामिल है, जिनमें कि मैथिली ठाकुर भी शामिल है। ये सारा नाम आपको डेली करंट अफेयर्स वाला जो QUIZ होता है BPSC Maker ऐप पर, ये बिल्कुल निःशुल्क है, ये हमेशा से निःशुल्क ही रहा। आप लोग QUIZ में जरूर पार्टिसिपेट कीजिए और वहां पर आपको QUIZ में आपको सारा नाम दिख जाएगा, कौन कौन से कलाकार इसमें शामिल है। ठीक है, ये तेरह नाम इसमें शामिल है जो कि अति महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो QUIZ के माध्यम से चीजें आपको बेहतर मतलब एक प्रकार से अनुभव देगा। वहां पर आप जितने भी मतलब कर सकते हैं अब तक के क्लास हुए हैं 2021 से अब तक के सारे दिनों का वहां पर आपको QUIZ मिल जाएगा। सभी के सभी निःशुल्क है, वहां पर एक भी रुपया आपको पे करने की आवश्यकता नहीं है। इसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर पाएंगे और चीजें आपको वहां से बेहतर समझ में आए, क्योंकि वहां पर आपको इसका एक्सप्लेनेशन भी मिलने वाला है। तो खाली समय में जब भी आप बैठे तो निश्चित तौर पर आप एप्लीकेशन का इस्तेमाल कीजिए, ये आपके लिए बहुत बहुत लाभदायक हो सकता है। अगर आप मुख्य रूप से बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो इस चीज को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि समय का सदुपयोग होना बहुत बहुत जरूरी है। निश्चित तौर पर अगर आप मान के चलिए छह महीने भी एकदम से कड़ी मेहनत करेंगे तो प्रारंभिक परीक्षा में सफलता आपके हाथ में होगी। दुनिया के सारी चीजों को छोड़ दीजिए, एक मुख्य रूप से आप बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लग जाइए अगर आप सफलता पाना चाहते हैं। जिस प्रकार से हाल ही के दिनों में कट ऑफ हाई जा रहा है तो इसको लेकर के आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कंपटीशन बहुत हाई है और इसमें आपको मुख्य रूप से केंद्रित रहना पड़ेगा। तो ये सारी बातें आप खुद भी समझ सकते हैं क्योंकि आप बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं। तो सिलेक्शन उसी का होगा जो औरों से बेहतर होंगे। तो चीजें आप खुद अच्छी तरह से समझ रहे हैं और इसको जरूर इंप्लीमेंट कीजिएगा अपने ऊपर। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले तीसरे प्रश्न पे। तो ये प्रश्न है कि अमेरिकी कंपनी मॉर्निंग कंसल्ट की ओर से जारी विश्व के लोकप्रिय नेताओं की सूची में पहले स्थान पर कौन है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आप यहाँ पर इस तस्वीर को देखकर समझ चुके होंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इसमें पहले स्थान पर है। इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी आपको ध्यान रखना है कि विश्व के लोकप्रिय नेताओं की सूची हाल ही में अमेरिकी कंपनी मॉर्निंग कंसल्ट द्वारा जारी किया गया। और इस रिपोर्ट के अनुसार, यानी कि इस सूची के अनुसार भारत के पंद्रहवें व वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सतहत्तर प्रतिशत स्वीकृति के साथ विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता है। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है, सतहत्तर प्रतिशत स्वीकृति के साथ विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता भी हाल ही में बने हैं नरेंद्र मोदी। हालांकि इससे पहले भी ये मतलब कह सकते हैं इस सूची में पहले स्थान पर रहे हैं, ये चीजें भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और इस सूची की बात करें तो इसमें मैक्सिको के राष्ट्रपति एंद्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर दूसरे और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज तीसरे, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन नौवें और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक बाईसवें स्थान पर है। ये सारी बातें यहाँ से आपको ध्यान रखना है, ये एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना रखती है। ऋषि सुनक के बारे में पूछा जा सकता है क्योंकि अभी हाल ही में ये ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है ऋषि सुनक भारतीय मूल के और ये बाईसवें स्थान पर हैं ये पूरे विश्व के लोकप्रिय नेताओं की सूची में। ये सारी बातों को अपनी कॉपी में जरूर नोट कर लीजिएगा। हमारा यहाँ पर अगला पॉइंट है, नरेंद्र मोदी ने 26 मई 2014 को पहली बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लिया था और हाल ही में 26 मई 2022 को बतौर प्रधानमंत्री उनके कार्यकाल का 8 वर्ष पूरा हुआ है। ये उनका दूसरा कार्यकाल है और उनके कार्यकाल का 8 वर्ष भी हाल ही में 26 मई 2022 को पूरा हुआ है। इंपॉर्टेंट है, हालांकि विस्तृत जानकारी हमने आपको दिया था। और इस वर्ष 2022 की बात करें, 2022 में 17 सितंबर को जो इनका जन्मदिन मनाया गया, तो इस अवसर पर 17 सितंबर को जो जन्मदिन मनाया गया, आपको ध्यान रखना है 17 सितंबर के दिन क्या हुआ था। आपको मैंने बताया था 17 सितंबर के दिन प्रोजेक्ट चीता की शुरुआत हुई थी भारत में। जबकि हम बात करें 1973 की, तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और उस समय प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी भारत में। तो दोनों को रिलेट करके आपको ध्यान रखना है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973, प्रोजेक्ट चीता की शुरुआत 2022। अब यहाँ पर हमारा अगला होगा चौथा प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में अनवर इब्राहिम निम्नलिखित में से किस देश के दसवें प्रधानमंत्री बने हैं? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मलेशिया इसका राइट आंसर होगा। आप यहाँ पर अनवर इब्राहिम को इस तस्वीर में भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि इब्राहिम अनवर हाल ही में मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री बने हैं और अनवर इब्राहिम को अप्रैल 1999 में सोडोमी और भ्रष्टाचार के मामले में पांच साल की जेल हुई थी और पुनः आपको ध्यान रखना 2015 में दूसरी बार उन्हें सोडोमी और भ्रष्टाचार के आरोप में पांच साल की कैद की सजा हुई थी। अब यहाँ पर आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा, भ्रष्टाचार तो आप लोग सभी जानते हैं क्या होता है। अब वहीं पर दूसरी ओर हम बात करें सोडोमी की, सोडोमी आखिर होता क्या है? तो यह एक सेक्सोलॉजी टर्म है, आई थिंक बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते भी होंगे और अगर जो नहीं जानते, जानने के इच्छुक हैं तो डायरेक्ट आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं सोडोमी क्या है, इसका अर्थ क्या होता है। फिलहाल इस प्लेटफॉर्म पर मैं इसकी पूरी के पूरी जानकारी देने में असमर्थ हूँ, इसलिए हम यहाँ पर इसे स्किप करते हैं। बस यहाँ पर यह ध्यान रखिए कि अभी हाल ही में जो दसवें प्रधानमंत्री बने हैं मलेशिया के अनवर इब्राहिम, इन्हें दो बार सोडोमी और भ्रष्टाचार के मामले में पांच साल की सजा सुनाई गई थी। ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हम बात करें यहाँ पर अगले पॉइंट में भारत के दृष्टिकोण से, तो आपको ध्यान रखना है कि अक्टूबर 2022 में मलेशिया में आयोजित सुल्तान जोहोर हॉकी कप 2022 का खिताब ऑस्ट्रेलिया को हराकर भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने अपने नाम किया था। अब यहाँ पर आपको कुछ यादें और भी रखना है, जैसे कि आपको ध्यान रखना है कि यह भारत का तीसरा खिताब था। इससे पहले भारत ने 2013 और 2014 में यह खिताब जीता था और भारत इस जीत के साथ ही ग्रेट ब्रिटेन के तीन बार खिताब जीतने के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। नोट कीजिएगा, सुल्तान जौहर हॉकी कप 2022 का खिताब जीतने के साथ ही इस खिताब को तीन बार जीतने का जो रिकॉर्ड है ये भारत ने अपने नाम किया और इस खिताब को तीन बार अब तक कुल मिलाकर दो देशों ने ही जीता है। ये दो देश हैं ग्रेट ब्रिटेन और ग्रेट भारत। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। अगर ब्रिटेन ग्रेट है तो अपना भारत भी ग्रेट है, तो ऐसे में ध्यान रखिएगा दोनों देश तीन तीन बार इस खिताब को अपने नाम कर चुकी है। चलते हम यहाँ पर अगले चौथे प्रश्न पे। हमारा चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे, प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry अर्थात फिक्की द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राजेंद्र पवार। आप यहाँ पर इन्हें इस तस्वीर में भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में फिक्की द्वारा राजेंद्र पवार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगले पॉइंट में अगर हम बात करें फिक्की की, अर्थात भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग संघ अर्थात Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry Bharat के व्यापारिक संगठनों का संघ है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसकी स्थापना 1927 में महात्मा गांधी की सलाह पर घनश्याम दास बिरला एवं पुरुषोत्तम ठक्कर के द्वारा की गई थी। ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना। फिक्की की स्थापना 1927 में महात्मा गांधी की सलाह पर घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम ठक्कर के द्वारा किया गया था। और फिक्की से जुड़ी हुई एक जानकारी ये भी है, हाल ही के दिनों में मैंने आपको बतलाया था, कुछ समय पहले का यह जानकारी है। आपको ध्यान रखना है कि सुब्रकांत पांडा को फिक्की का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वर्तमान अध्यक्ष फिक्की के हैं सुब्रकांत पांडा। हाल ही में आपको मैंने बताया है इसी करंट अफेयर्स की श्रृंखला के अंतर्गत। नेक्स्ट होगा छठा प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में चीन कुकी समुदाय खबरों में है, बताएं कि इसका कारण क्या है, किस वजह से ये चीन कुकी समुदाय खबरों में है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह बांग्लादेश से भागे हुए आदिवासी है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अब इनसे संबंधित जुड़े हुए कुछ फैक्ट है, जैसे कि इसमें हमारा पहला पॉइंट आप ध्यान रखेंगे, हाल ही में चीन कुकी समुदाय खबरों में है, यह बांग्लादेश का बांग्लादेश से भागकर आए समुदाय है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना कि इनमें कुल मिलाकर दो सौ बहत्तर लोग शामिल हैं और इन दो सौ बहत्तर चीन कुकी आदिवासियों में महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और यहीं पे हमारा अगला पॉइंट है कि मिजोरम सरकार ने आदिवासियों को भोजन, राहत और आश्रय प्रदान करने की घोषणा की है। एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि बांग्लादेश से भागकर आए हुए चीन कुकी समुदाय को किस राज्य सरकार ने भोजन, राहत और आश्रय देने की घोषणा की है? तो मिजोरम सरकार के द्वारा भी हाल ही में इसकी घोषणा की गई। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा सारी बातों को। यहाँ पे देखिए हमारा अगला पॉइंट है मिजोरम से संबंधित जो रिपोर्ट आई थी हाल ही में केंद्रीय शिक्षा विभाग की, तो इसके आधार पर यहाँ पर पॉइंट लिखा गया कि केंद्रीय शिक्षा विभाग की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भाषा पर खर्च करने के मामले में मिजोरम पहले और असम दूसरे स्थान पर है। भाषा की पढ़ाई पर जो राज्य खर्च करता है, तो इस मामले में जो इस पर आधारित जो रिपोर्ट आई थी केंद्रीय शिक्षा विभाग की, इस रिपोर्ट के आधार पर मिजोरम पहले स्थान पर है और असम जो है यह दूसरे स्थान पर है। लेकिन बिहार के दृष्टिकोण से देखें तो इसमें आपको ध्यान रखना कि जबकि बिहार इसमें यानी कि भाषा की पढ़ाई पर खर्च करने के मामले में बिहार तीसरे स्थान पर है। नोट कर लीजिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानकारी, हमने हालांकि आपको विस्तार पूर्वक दिया था। वहीं भी हम अगले पॉइंट की बात करें तो केंद्र सरकार की इस रिपोर्ट के मुताबिक बिहार अपने राजस्व बजट का 1.66% भाषा विषय की पढ़ाई पर खर्च कर रहा है। ये केंद्र सरकार की रिपोर्ट जो आई थी उसमें ये सारी बातों का जिक्र किया गया था। तो सारी चीजों को यहाँ से आपको नोट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए अगले स्लाइड में आपको टेस्ट सीरीज का शेड्यूल दिख रहा होगा। अड़सठवीं BPSC एग्जाम के लिए जो टेस्ट सीरीज जो लॉन्च हुआ ये बासठ दिनों का प्लान है। ये आपको ध्यान रखना है कि आपकी तैयारी का सही तरीके से आकलन करेगा। ये पूर्ण रूप से आपके अड़सठवीं BPSC एग्जाम के लिए डिजाइन है। आप लोग से चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। ये आपका एक दिसंबर से शुरू हो रहा है। पहला टेस्ट जो होगा ये एक दिसंबर को होगा और प्रत्येक दिन आपका एक टेस्ट होगा और टेस्ट की समय की घोषणा यानी कि किस समय ये टेस्ट दिन भर में आपका आयोजित होगा, इसके समय की घोषणा आपको जल्द ही दी जाएगी। तो ध्यान रखिए ये टेस्ट पचास टेस्ट यहाँ पर फुल लेंथ शामिल है, जो कि आपका पचासवां टेस्ट होगा उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस को। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर बीस जनवरी दो हज़ार तेईस से आपका करंट अफेयर्स का टेस्ट शुरू होगा, जो कि आपका चलेगा इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। करंट अफेयर्स का इसमें कुल मिला के बारह टेस्ट शामिल है, जिससे करंट अफेयर्स की तैयारी भी यहाँ से आपकी हो जाएगी। और साथ ही साथ जो यहाँ पर ये फुल लेंथ टेस्ट है इसमें भी आपको करंट अफेयर्स मिलने वाला है, जो कि सारे के सारे आपके BPSC एग्जाम के लिए डिजाइन है और ये सारे के सारे अपडेटेड हैं। और यहाँ पर सारे जो प्रश्न आपको मिलने वाले हैं यानी कि जो सारे टेस्ट होंगे ये ऑनलाइन मोड में होंगे और सभी का आपको विस्तृत तौर पर एक्सप्लेनेशन मिलेगा। इससे चीज़ों को आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आपको ये समझ आएगी कि आगामी एग्जाम को देखते हुए आपकी तैयारी किस आधार पर हुई है। तो बासठ दिनों के इस टेस्ट सीरीज प्लान को आप लोग अगर ज्वाइन करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो घर बैठे जितने भी छात्र अपने एग्जाम की तैयारी में लगे हैं इसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा BPSC Maker ऐप के थ्रू। BPSC Maker ऐप को प्ले स्टोर पर सर्च कीजिए, वहां से डाउनलोड कीजिए और अड़सठवीं वाले कोर्स के अंतर्गत या फिर टेस्ट में जाकर के इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम आज के अगले सातवें प्रश्न पे, तो ये सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा R H two hundred sounding rocket का सफल प्रक्षेपण किया गया है? तो हाल ही में R H two hundred sounding rocket का सफल परीक्षण किया गया है इसरो के द्वारा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अर्थात इसरो के द्वारा भी हाल ही में इसका सफल परीक्षण किया गया। इसके बारे में बहुत सारी जानकारी आपको याद रखना है, जैसे कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अर्थात इसरो द्वारा हाल ही में बहुउपयोगी sounding rocket R H two hundred का तिरुवनंतपुरम के थुम्बा तट से सफल प्रक्षेपण किया गया। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है, तिरुवनंतपुरम के थुम्बा तट से अभी हाल ही में इसका सफल प्रक्षेपण किया गया है। और इसके बारे में यहाँ पर कुछ चीजें और भी लिखी गई है, जैसे कि ये साउंडिंग जो रॉकेट होते हैं इसका इस्तेमाल कहाँ होता है। आपको ध्यान रखना है, साउंडिंग रॉकेट का इस्तेमाल मौसम विज्ञान, खगोल विज्ञान और अंतरिक्ष भौतिकी के इसी तरह के शाखाओं पर प्रयोग करने के लिए किया जाता है, इसका इस्तेमाल होता है। ये यहाँ से नोट कीजिएगा। हमारा अगला पॉइंट है कि 23 अक्टूबर 2022 को इसरो ने ब्रिटेन के वैश्विक नवाचार नेटवर्क वन वेब के 36 उपग्रह एक साथ अंतरिक्ष में छोड़ा था। 23 अक्टूबर 2022 को ये जानकारी हमने आपको दिया था, नोट कीजिएगा, 36 उपग्रह छोड़ा गया था वन वेब का। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर अंतरिक्ष संगठनों के बारे में है, जैसे कि पहला है अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी जिसका नाम है नासा, और नासा की जो स्थापना हुई थी ये 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को हुई थी। नेक्स्ट है रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉस कॉस्मोस, इसकी स्थापना हुई थी 25 फरवरी उन्नीस सौ बिरानवे को। अगला है जापानी अंतरिक्ष एजेंसी जिसका नाम है जाक्सा, इसकी स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 2003 को। और नेक्स्ट है भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि इसरो, इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को, यानी कि उनहत्तर को, 1969 को। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से एग्जाम में प्रश्न अक्सर बनते हैं, तो सभी को यहाँ से ध्यान रखिएगा। जबकि हम बात करें पाकिस्तानी अंतरिक्ष एजेंसी की, तो पाकिस्तानी अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है सुपार्को। चलते हम यहाँ पर अगले प्रश्न पे। अगला होगा हमारा आठवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया है। इस प्रश्न को आप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रखेंगे। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पूर्णिमा देवी वर्मन। जो आप यहाँ पर इन दोनों तस्वीर में आप इन्हें देख सकते हैं। पूर्णिमा देवी वर्मन को भी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया है। इसी पॉइंट को यहाँ पर लिखा गया कि भारतीय वन्यजीव वैज्ञानिक डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया है और वे असम की रहने वाली है। ये यहाँ से ध्यान रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र का जो सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार है इसे कहा जाता है चैंपियन ऑफ द अर्थ. इससे भी हाल ही में असम की पूर्णिमा देवी वर्मन को सम्मानित किया गया है और उन्हें यह सम्मान इकोलॉजिकल सिस्टम के इरोजन की रोकथाम के लिए की गई परिवर्तनकारी कार्य के लिए सम्मानित किया गया या फिर दिया गया है।
नेक्स्ट पॉइंट है, इससे पहले भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2018 में संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया था। ये जानकारी भी हमने आपको दिया था। 2018 में चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किए गए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और इसके बारे में यहाँ पर आप ये ध्यान रखेंगे, पर्यावरण के क्षेत्र में योगदान देने के लिए इस अवार्ड से संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरस से गुटेरस ने उन्हें सम्मानित किया था। और एंटोनियो गुटेरस की बात करें तो ये पुर्तगाल के रहने वाले हैं, जो कि वर्तमान में आपको ध्यान रखना है ये संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं। चलिए अब यहाँ पर हमारा अगला होगा नवा प्रश्न। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में मूंगफली महोत्सव कटलेकाई परिसे आयोजित हुआ है। आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कटलेकाई परिसे क्या है। यह एक महोत्सव है, मूंगफली महोत्सव है, जिसकी शुरुआत या फिर जिसका आयोजन अभी हाल ही में किया गया कहाँ पर, तो कर्नाटक में। ऐसे में ध्यान रखिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको जानकारी दे दूं कि इस मूंगफली महोत्सव कटलेकाई परिसय का जो आयोजन है ये कर्नाटक में किया गया, ये यहाँ से नोट कर लीजिएगा। और इसका उद्घाटन कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के द्वारा अभी हाल ही में किया गया था। और इस उत्सव को मनाने का उद्देश्य मूंगफली फसल की पहली मौसमी उपज का स्वागत करना है। ये चीजें आपको ध्यान रखना है, इसका उद्देश्य क्या है। अब यहाँ पर अगले पॉइंट में कर्नाटक में आयोजित होने वाले, भारत में एक राज्य है कर्नाटक, तो कर्नाटक में आयोजित होने वाले प्रमुख त्योहार व महोत्सव के बारे में यहाँ पर हमने कुछ जानकारी आपके समक्ष रखा है। तो ऐसे में ध्यान रखिए उगादी, हम्पी महोत्सव, करगा, पट्टदकल नृत्य महोत्सव, कंबाला महोत्सव, मेरामुडी महोत्सव आदि यहाँ की प्रमुख त्योहार व महोत्सव है कर्नाटक के, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये सारी बातों को यहाँ से ध्यान रखिएगा और इसे नोट जरूर कर लीजिएगा। अगला दसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहाँ से हाल ही में अग्नि थ्री मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। अग्नि थ्री मिसाइल के एक यूनिट का सफल परीक्षण अभी हाल ही में किया गया है और ये कहाँ से किया गया, तो उड़ीसा से किया गया। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको जानकारी दे दूं कि अग्नि थ्री मिसाइल भारतीय सेना में शामिल हुए ग्यारह साल हो गए। अग्नि थ्री मिसाइल जो भारतीय सेना में शामिल है, ये शामिल होने से ग्यारह साल हो गए हैं। और इसका जो निर्माण किया गया था ये रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन अर्थात डीआरडीओ और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड अर्थात बीडीएल द्वारा किया गया था इसका निर्माण। और यह एक इंटरमीडिएट रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। तो इतनी सारी बातें अग्नि थ्री मिसाइल के बारे में है जो कि आपको ध्यान रखना है। अब वहीं पे हम अगले पॉइंट की बात करें तो हाल ही में उड़ीसा के अब्दुल कलाम व्हीलर द्वीप से इसके एक यूनिट का सफल परीक्षण किया गया। यहाँ पर देखिए एक चीजें आपको ध्यान रखना है कि अब्दुल कलाम जो द्वीप है इसे पहले व्हीलर द्वीप के नाम से जाना जाता था, लेकिन हाल ही में इसका नाम में परिवर्तन करके इसे कलाम द्वीप किया गया है। अब्दुल कलाम के याद में या फिर कह सकते हैं इन्हें श्रद्धांजलि देने के रूप में ये व्हीलर द्वीप का नाम परिवर्तित करते हुए अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। तो इसी वजह से यहाँ पर हमने दोनों लिख दिया और यहीं से इसका एक यूनिट का सफल परीक्षण किया गया है।
इसमें हमारा अगला पॉइंट है इसकी विशेषता के बारे में, यानी कि अग्नि थ्री मिसाइल की जो विशेषता है, इसकी स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड पाँच से छः किलोमीटर प्रति सेकंड है। अर्थात चीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा, पूरा पाकिस्तान, पूरा अफगानिस्तान, इंडोनेशिया, म्यांमार जैसे कई देश इसके रडार में है। मिनटों में यह तबाही मचा सकता है, पूरा पूरा देश को तबाह कर सकता है। ये पूरी की पूरी जो कह सकते हैं यहाँ पर जो सूची दी गई है, ये सारे देश ये अग्नि थ्री मिसाइल की रडार में पड़ते हैं। मुश्किल से पाँच से दस मिनट के अंदर ये पूरी यहाँ पर ये सारे देश में तबाही मचाने में सक्षम है। ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हम यहाँ पर चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला होगा ग्यारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में संगाई महोत्सव 2022 आयोजित किया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। संगाई महोत्सव 2022 की बात करें तो अभी हाल ही में इसका जो आयोजन हुआ आपको ध्यान रखना है मणिपुर में किया गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको ध्यान रखना संगाई महोत्सव 2022 का जो आयोजन है हाल ही में मणिपुर में किया गया और यह मणिपुर का सबसे बड़ा पर्यटन उत्सव है। और इस त्योहार का नाम एक पशु के नाम पर रखा गया जो कि केवल मणिपुर में ही पाया जाता है। और यह दस दिवसीय त्योहार है, आपको ध्यान रखना है। और इस वर्ष 2022 का इसका विषय अर्थात इसका थीम क्या है, तो एकता का त्योहार इसका थीम है 2022 का। मणिपुर की बात करें तो मणिपुर भारत के पूर्वोत्तर में स्थित एक राज्य है जो कि पूर्वोत्तर के सात बहनों में से एक है और यहाँ की राजधानी इम्फाल है। पूर्वोत्तर में जो राज्य है इसमें जो सात राज्यों को बहन कहा जाता है और इनमें से मणिपुर भी शामिल है और मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। मणिपुर की बात है तो मणिपुर में ही जो कह सकते हैं बिहार की जो राजनीतिक पार्टी है जदयू, नीतीश कुमार वाले, तो जदयू को यहाँ पर कह सकते हैं राज्य पार्टी का दर्जा कुछ समय पहले मिला था, हमने आपको विस्तार पूर्वक जानकारी दिया था। अब यहाँ पर हमारा अगला बारहवां प्रश्न है कि भारत सरकार ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस परेड 2023 के लिए मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मिस्र के राष्ट्रपति। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि भारत सरकार ने हाल ही में गणतंत्र दिवस परेड समारोह के लिए चीफ गेस्ट के लिए मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी को निमंत्रण दिया है। नोट कीजिएगा, ये मिस्र के राष्ट्रपति हैं। आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। और जितने भी छात्र अड़सठवीं वाले कोर्स में ज्वाइन करने के इच्छुक हैं, आपको पुनः याद दिला दूं, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि यूरोपीय संसद ने निम्न में से किस देश को आतंकवाद प्रायोजक देश घोषित किया है? कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। विस्तार पूर्वक जानकारी हमने आपको दिया था, आप चाहें तो यहाँ पर सारी बातों को विस्तार पूर्वक लिख सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो से हेल्प मिली हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।